Hello guys, welcome back to my channel Riddhi vlogs. आज मैं बना रही हूँ malai kofta. Malai kofta बनाने के लिए सबसे पहले हम इसकी gravy बनाएंगे। gravy बनाने के लिए मैंने ली है कढ़ाई। कढ़ाई में डाला है सरसों का तेल, जीरा, काली मिर्च, लौंग और एक इलायची। उसके बाद तीन से चार प्याज कटी हुई, तीन से चार टमाटर कटे हुए और तीन से चार हरी मिर्च को हम अच्छे से थोड़ी देर फ्राई कर लेंगे। उसके बाद हम उसमें डाल देंगे काजू। उसके बाद उसे ठंडा करके हम उसको पीस लेंगे। ज़्यादा नहीं पकाना है मसाले को। बाद में हम फिर एक कढ़ाई लेंगे, उसमें डालेंगे सरसों का तेल और जीरा। उसके बाद हम उसमें डाल देंगे जो हमने पेस्ट बनाया था वो प्याज टमाटर का, और उसको अच्छे से फ्राई करेंगे। उसमें डालेंगे हल्दी, नमक, मिर्च, सौंफ पाउडर, धनिया पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला। ये सब घर के ही मसाले हैं जो मैंने डाले हैं, इसमें कोई Paneer मसाला नहीं डाला मैंने। सब नेचुरल मसाले हैं जो किचन में होते हैं अवेलेबल। बस मसाला अच्छे से फ्राई हो जाएगा तो उसमें हम डाल देंगे पानी। उसके बाद बॉयल आने पे हम उसमें डाल देंगे मलाई। मलाई मैंने घर की ही ली थी। और फिर हमारी gravy बन के हो गई है तैयार। अब हम बनाएंगे कोफ्ते। कोफ्ते के लिए मैंने लिया 400 ग्राम Paneer और दो आलू। उसके बाद हम उसे कद्दूकस कर लेंगे अच्छे से। उसमें डालेंगे नमक, मिर्च और थोड़ा सा गरम मसाला। ये सब अच्छे से मिक्स करके हम इसकी छोटी छोटी बॉल्स बनाएंगे। छोटी एकदम रसगुल्ले की तरह एक छोटी छोटी बॉल्स बनानी है हमें। उसके बाद मैंने इसकी कोटिंग कर दी है आटे में। आप चाहे तो इसकी कोटिंग मैदे में भी कर सकते हैं। फिर हम कढ़ाई में रखेंगे तेल और तेल में गर्मा गर्म तेल में हम इसको कोफ्तों को डाल देंगे सिकने के लिए। और ध्यान रहे मतलब हमें तेज़ आंच पे सिकने हैं और चम्मच का इस्तेमाल करें इसमें चलाने के लिए, नहीं तो ये फट सकते हैं, बहुत सॉफ्ट होते हैं ये। एक चम्मच से हम एक एक करके इनको निकाल लेंगे जब ये लाइट ब्राउन हो जाएंगे तब। और gravy और कोफ्ते बनके हो गए हैं तैयार। और कोफ gravy में मैं थोड़ी सी मलाई और ऐड कर रही हूँ ऊपर से। फिर हम प्लेटिंग करेंगे। मैंने बनाए थे आज चावल, रोटी, सैलेड और malai kofta. सबको मैंने प्लेट में लगा दिया है। Thank you guys, please like and subscribe.